जिंदगी में कई बार हमें ऐसा महसूस होता है कि हमारे पास कुछ नहीं है, हम कुछ कर नहीं पाएंगे और शायद हमारी मेहनत बेकार जा रही है। लेकिन याद रखिए, यह वही पल होते हैं जब हमें अपने आप को सबसे ज्यादा मजबूत दिखाना होता है। जब भी आपको लगे कि आप थक चुके हैं, एक कदम और उठाइए। यही वह कदम होगा जो आपको आपकी मंजिल के करीब ले जाएगा। दुनिया में कोई भी सफलता बिना संघर्ष के हासिल नहीं होती। कभी हार मत मानिए। हार वही मानते हैं जो कोशिशें करना छोड़ देते हैं। पर आप में वो शक्ति है जो हर चुनौती को पार कर सकती है। बस एक बात याद रखिए, सफलता उन लोगों के कदम चूमती है जो लगातार चलते रहते हैं, चाहे रास्ते में कितनी ही कठिनाइयां क्यों न आएं। अगर आप अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं तो उन्हें सिर्फ सोचना बंद कीजिए, उनके लिए काम करना शुरू कीजिए। दिन रात मेहनत कीजिए, अपने लक्ष्य पर नजर बनाए रखिए और सबसे बड़ा, खुद पर भरोसा रखिए। आपसे बेहतर कोई नहीं है और आप सब कुछ कर सकते हैं। आखिर में रास्ते कितने भी कठिन क्यों न हो, आपके हौसले उनसे बड़े होने चाहिए। उठिए, जागिए और तब तक मत रुको जब तक आप अपने सपनों को साकार न कर लो। आपका हर कदम आपको सफलता की ओर ले जाएगा। गांव में एक युवक था जिसका नाम राज था। राज एक गरीब किसान का बेटा था, लेकिन उसकी आंखों में बड़े सपने थे। वह हमेशा कुछ बड़ा करना चाहता था, अपने परिवार की हालत सुधारने और अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने का। उसका सपना था कि वह अपने गांव का सबसे सफल व्यक्ति बने, लेकिन उसकी राह में कई मुश्किलें थीं। राज के पास खेत कम थे और फसल अक्सर कम हो जाती थी। इस बार मौसम भी साथ नहीं दे रहा था, लगातार सूखा पड़ रहा था और फसलें बर्बाद हो रही थीं। गांव के लोग निराश थे और राज भी परेशान था कि अब वह अपने परिवार का पेट कैसे भरेगा। उसके सामने सिर्फ दो विकल्प थे, या तो वह हार मानकर अपने वर्तमान हालात में रह जाए या फिर कुछ नया सोचे और कुछ बड़ा करे। एक दिन राज ने फैसला किया कि वह हार नहीं मानेगा। उसने अपने पिता से कहा, पिताजी, अगर हम पुराने तरीके से खेती करते रहेंगे तो हमारी हालत नहीं सुधरेगी। हमें कुछ नया करना होगा। उसने अपने गांव से बाहर जाने का निश्चय किया और शहर जाकर नई तकनीकों के बारे में जानकारी ली। राज ने वहां जाकर सीखा कि कैसे सूखा प्रभावित क्षेत्रों में खेती को बचाया जा सकता है।
उसने नए बीजों, पानी संरक्षण तकनीकों और आधुनिक खेती के तरीकों के बारे में पढ़ा। वह वापस गांव आया और अपने खेतों में नई तकनीकों को अपनाने लगा। गांव के बाकी लोग उसकी बातें सुनकर हंसते थे। वो कहते, तू पागल हो गया है, ये सब शहर की बातें यहाँ काम नहीं आएंगी। लेकिन राज को खुद पर भरोसा था। उसने अपने नए तरीकों के जरिए थोड़ी सी फसल उगानी शुरू की। जहां बाकी लोग पूरी तरह से फसल बर्बाद कर चुके थे, राज ने कम पानी और नई तकनीक से कुछ अनाज उगा लिया। धीरे धीरे उसकी मेहनत रंग लाने लगी। अगले साल उसने और ज्यादा खेती की और इस बार उसकी फसल बाकी किसानों से कहीं ज्यादा थी। गांव के लोग जो पहले उसका मजाक उड़ाते थे, अब उसकी सफलता देखकर हैरान थे। राज ने न सिर्फ अपनी जिंदगी बदली, बल्कि गांव के अन्य किसानों को भी सिखाया कि कैसे मुश्किल समय में नई तकनीकें अपनाकर खेती को बचाया जा सकता है। कुछ सालों बाद राज न केवल अपने गांव का सबसे सफल किसान बना, बल्कि उसने अपनी नई सोच और मेहनत से पूरे क्षेत्र के किसानों को नई राह दिखाई। इस कहानी में सूखा एक बड़ी मुश्किल थी जिसने सभी किसानों को निराश कर दिया था। लेकिन राज ने इस मुश्किल में एक मौका देखा, कुछ नया सीखने और बदलने का। अगर वह भी बाकी लोगों की तरह अपनी स्थिति से हार मान लेता तो शायद वह कभी सफल नहीं हो पाता। अगर हम उसे देखना चाहें तो हमारी जिंदगी में भी ऐसी कई चुनौतियां आती हैं जो हमें तोड़ने की कोशिश करती हैं। लेकिन जो लोग इन चुनौतियों को अवसर के रूप में देखते हैं, वे ही आगे बढ़ पाते हैं। कठिनाइयां हमें मजबूत बनाती हैं और यह दिखाती हैं कि हम में कितनी क्षमता है। जब जीवन में कोई रास्ता बंद होता है तो यह हमें एक नया रास्ता खोजने का अवसर देता है। जो लोग असफलताओं से सीखते हैं, वही जीवन में सच्ची सफलता हासिल कर पाते हैं। तो अगली बार जब आपके सामने कोई मुश्किल आए तो उसे एक अवसर समझिए, कुछ नया सीखने का, कुछ नया करने का। जीवन में आने वाली हर चुनौती अपने साथ एक अनदेखा अवसर भी लेकर आती है। हम में से हर कोई अपने जीवन में संघर्षों का सामना करता है, लेकिन वही लोग सफल होते हैं जो मुश्किलों में छिपे अवसरों को पहचान पाते हैं। हर मुश्किल में एक मौका छुपा होता है। यह वाक्य हमें सिखाता है कि कठिनाइयां केवल चुनौतियां नहीं होती, बल्कि अवसरों का द्वार भी होती हैं।
जब भी जीवन में मुश्किलें आती हैं तो हमें निराश होने के बजाय उन कठिनाइयों में छुपे हुए अवसरों को पहचानना चाहिए। अक्सर ऐसा होता है कि जब हमें लगता है कि अब कुछ सही नहीं होगा, तभी कुछ नया सीखने और खुद को बेहतर बनाने का मौका मिलता है। मुश्किलें हमें मजबूत बनाती हैं और हमें नई दिशा में सोचने और काम करने का अवसर देती हैं। उदाहरण के लिए, जब किसी काम में असफलता मिलती है तो वो हमें यह सिखाती है कि हमने कहाँ गलती की और उसे कैसे सुधार सकते हैं। अगर हम चुनौतियों को सकारात्मक दृष्टिकोण से देखें तो वे हमें आगे बढ़ने और खुद को निखारने का बेहतरीन अवसर प्रदान करती हैं। इसलिए अगली बार जब जिंदगी में कोई मुश्किल आए तो उसे एक मौका समझिए। खुद पर विश्वास रखिए और उस कठिनाई को पार कर नए अवसरों को पहचानने का प्रयास कीजिए। यही सफलता की सच्ची कुंजी है। इतिहास के पन्नों में झांके तो आप पाएंगे कि अधिकतर महान आविष्कार और सफलताएं किसी न किसी बड़ी समस्या या चुनौती का परिणाम रही हैं। थॉमस एडिसन का नाम कौन नहीं जानता। उन्होंने एक हजार से ज्यादा बार कोशिश की और असफल हुए, लेकिन अंत में उन्होंने बिजली के बल्ब का आविष्कार किया। हर बार जब वह असफल होते थे, तब वह यह नहीं सोचते थे कि उनके पास कुछ नहीं बचा, बल्कि उन्होंने हर असफलता में कुछ नया सीखा। उनका कहना था, मैंने कभी असफलता का अनुभव नहीं किया। मैंने दस हजार तरीके खोजे जो काम नहीं करते थे। अगर एडिसन ने अपनी असफलताओं से हार मान ली होती तो शायद आज हम बल्ब की रोशनी में बैठे न होते। उन्होंने हर असफलता में एक नया अवसर देखा और अंत में अपनी मेहनत से दुनिया को एक अद्भुत आविष्कार दिया। स्टीव जॉब्स को भी बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ा था। उन्हें उनकी ही बनाई कंपनी एप्पल से निकाल दिया गया था। यह उनके जीवन का सबसे कठिन दौर था, लेकिन उन्होंने हार मानने के बजाय इसे एक अवसर के रूप में देखा। उन्होंने नई कंपनियां शुरू की, नेक्स्ट और पिक्सर। बाद में एप्पल ने उन्हें फिर से अपनी कंपनी में बुलाया और उन्होंने एप्पल को दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक बना दिया। यह दिखाता है कि कैसे जीवन में आने वाली चुनौतियां हमें एक नई दिशा में सोचने और खुद को बेहतर बनाने का मौका देती हैं।
अगर स्टीव जॉब्स उस कठिनाई में हार मान लेते तो शायद एप्पल का इतिहास कुछ और ही होता। कभी कभी मुश्किलें बाहरी नहीं होती, बल्कि हमारे भीतर से आती हैं, जैसे आत्मसंदेह, असुरक्षा या विफलता का डर। यह ऐसी चुनौतियां हैं जो हमें मानसिक रूप से कमजोर महसूस कराती हैं। लेकिन अगर हम इन चुनौतियों को समझते हैं और उनके भीतर छुपे अवसरों को पहचानते हैं, तो ये हमारे आत्मविकास का कारण बन सकती हैं। महात्मा गांधी ने जब अपने जीवन के शुरुआती वर्षों में भेदभाव और अपमान का सामना किया, तो वह निराश हो सकते थे, लेकिन उन्होंने इन कठिन अनुभवों को अपनी ताकत बनाया। दक्षिण अफ्रीका में ट्रेन से फेंके जाने के अपमान को उन्होंने एक अवसर के रूप में लिया, खुद के भीतर के साहस और सत्याग्रह की शक्ति को पहचानने का। अगर उन्होंने उस कठिनाई में सिर्फ अपमान देखा होता तो शायद उनका जीवन अलग होता, लेकिन उन्होंने उस कठिनाई में एक अवसर देखा और यही मौका उनके जीवन का टर्निंग पॉइंट बना। उसी घटना ने उन्हें सत्याग्रह के पथ पर चलने के लिए प्रेरित किया, जो आगे चलकर भारत के स्वतंत्रता संग्राम का सबसे बड़ा हथियार बना। कठिनाइयां अक्सर जीवन में हमें अगले बड़े अवसर के लिए तैयार करती हैं। जब हम किसी समस्या का सामना करते हैं तो वह हमें मानसिक, भावनात्मक और शारीरिक रूप से मजबूत बनाती है। यह मुश्किलें हमें आगे आने वाली और भी बड़ी चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार करती हैं। अगर हम यह समझ जाए कि हर मुश्किल एक तरह से हमारी क्षमता को निखारने का अवसर है, तो हम हर चुनौती को सकारात्मक दृष्टिकोण से देखेंगे। अब्राहम लिंकन का जीवन संघर्षों से भरा हुआ था। उन्होंने कई चुनाव हारे, व्यापार में असफल हुए और कई व्यक्तिगत समस्याओं का सामना किया, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी। हर असफलता के बाद वे और मजबूत होते गए। आखिरकार वे अमेरिका के राष्ट्रपति बने और उन्होंने अपने नेतृत्व से अमेरिका को गृहयुद्ध से उबारा और दासता जैसी सामाजिक बुराई को समाप्त किया। अगर उन्होंने जीवन की कठिनाइयों को सिर्फ मुश्किल समझकर हार मान ली होती तो शायद वह कभी इतने महान नेता नहीं बन पाते। जीवन में हर व्यक्ति को चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन सवाल यह है कि हम इन चुनौतियों को कैसे देखते हैं। क्या हम उन्हें एक दीवार की तरह देखते हैं जो हमारे रास्ते को रोक रही है, या फिर हम उन्हें एक अवसर के रूप में देखते हैं जो हमें कुछ नया सिखाने और हमें और भी मजबूत बनाने के लिए आई हैं?
हर मुश्किल में एक मौका छुपा होता है। यह केवल एक वाक्य नहीं, बल्कि जीवन का सबसे महत्वपूर्ण सबक है। कठिनाइयां हमें तैयार करती हैं, हमें सिखाती हैं और हमें बड़ा बनाती हैं। जब हम मुश्किलों को इस दृष्टिकोण से देखना शुरू करते हैं तो जीवन में कोई भी चुनौती हमें रोक नहीं पाती। इसलिए जब भी आप जीवन में किसी मुश्किल का सामना करें तो रुकिए नहीं, बल्कि आगे बढ़े, क्योंकि हो सकता है उस मुश्किल के पार वही सफलता आपका इंतजार कर रही हो जिसके बारे में आपने कभी सपने देखे हों। बहुत समय पहले की बात है, हिमालय की तलहटी में बसे एक छोटे से गांव में एक गरीब लेकिन मेहनती किसान रहता था, जिसका नाम अर्जुन था। अर्जुन के पास कुछ जमीनें थीं, जिन पर वह और उसका परिवार पूरी तरह निर्भर थे। बारिश के मौसम में फसल अच्छी होती थी तो वे सुकून से रहते थे, लेकिन अगर कभी मौसम खराब हो जाता तो उनके सामने कठिनाइयों का पहाड़ खड़ा हो जाता। अर्जुन का एक ही सपना था, अपने बेटे राम को अच्छी शिक्षा दिलाना और उसे गांव की गरीबी से निकालकर एक बेहतर जिंदगी देना। अर्जुन और उसका परिवार मेहनत से काम करते और उम्मीद करते कि एक दिन उनकी स्थिति बदल जाएगी। लेकिन उस साल बारिश न होने से सूखा पड़ गया। अर्जुन ने अपनी पूरी फसल खो दी। गांव के लोग भी निराश और हताश थे। अब अर्जुन के पास खाने के लिए अनाज भी नहीं बचा था और उसका बेटा राम पढ़ाई छोड़ने की सोचने लगा, क्योंकि फीस भरने के लिए पैसे नहीं थे। यह समय अर्जुन के जीवन का सबसे कठिन दौर था। गांव में हर कोई अपने खेतों के सूखने से परेशान था। लोग अपने जानवरों को बेचने लगे, कुछ शहर की ओर पलायन कर गए। अर्जुन भी इस मुश्किल वक्त में हिम्मत हारने की कगार पर था। परंतु एक दिन उसने गांव के एक बुजुर्ग से बात की, जो बहुत अनुभवी और ज्ञानी माने जाते थे। बुजुर्ग ने अर्जुन से कहा, बेटा, जीवन में हर कठिनाई अपने साथ एक अवसर लेकर आती है। सूखे के कारण फसल तो बर्बाद हो गई है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि रास्ते खत्म हो गए हैं। अगर तुम इस विपत्ति में छुपे अवसर को पहचान सको तो यही मुश्किल तुम्हें एक नई दिशा में ले जा सकती है। अर्जुन को बुजुर्ग की यह बात दिल से छू गई, लेकिन उसे समझ नहीं आया कि इस सूखे में कौन सा अवसर छुपा है।
फिर एक दिन अर्जुन ने गांव के पास बहने वाली छोटी नदी को ध्यान से देखा। वह नदी अब सूखने लगी थी, लेकिन उसके किनारों पर रेत इकट्ठी हो गई थी। अचानक उसके दिमाग में एक विचार आया, क्यों न इस रेत का उपयोग कुछ नया करने में किया जाए। उसने सोचा कि रेत से ईंटें बनाकर बेची जा सकती हैं, जिससे कुछ पैसे कमाए जा सकते हैं। अर्जुन ने अपने इस विचार पर काम करना शुरू किया। उसने कुछ मजदूरों को साथ लिया और नदी के किनारे से रेत इकट्ठी करने लगा। फिर उसने अपने बेटे राम के साथ मिलकर हाथ से ईंटें बनानी शुरू की। शुरुआत में गांव के लोग अर्जुन को ताने देते थे और उसका मजाक उड़ाते थे। वे कहते, सूखा पड़ा है और ये आदमी ईंटें बना रहा है, इससे तो पेट नहीं भरेगा। लेकिन अर्जुन ने हार नहीं मानी। धीरे धीरे अर्जुन की बनाई ईंटों की मांग बढ़ने लगी। पास के गांवों और शहरों में लोग मकान बनाने के लिए ईंटें खरीदने लगे। अर्जुन की कड़ी मेहनत और दूरदृष्टि ने उसे सफलता दिलाई। उसने अपनी पहली कमाई से अपने बेटे राम की स्कूल की फीस भरी और कुछ ही समय में उसकी ईंटों की मांग इतनी बढ़ गई कि उसे और मजदूरों को काम पर रखना पड़ा। अर्जुन अब सिर्फ एक किसान नहीं था, बल्कि एक सफल व्यवसायी बन चुका था। उसने अपने काम को इतना बढ़ा लिया कि आसपास के गांवों में भी रोजगार के नए अवसर पैदा हो गए। जिन लोगों ने पहले उसका मजाक उड़ाया था, वे अब उसकी तारीफ करने लगे। अर्जुन की सोच और हिम्मत ने न सिर्फ उसकी बल्कि पूरे गांव की हालत बदल दी थी। अर्जुन के बेटे राम को अब पढ़ाई करने में कोई दिक्कत नहीं थी। उसे गर्व था कि उसके पिता ने विपत्ति में भी एक नया रास्ता ढूंढा। राम ने भी अपने पिता से एक बहुत बड़ी सीख ली, हर मुश्किल में अवसर छुपा होता है। उसने कड़ी मेहनत से पढ़ाई की और अपने गांव का पहला ऐसा युवक बना जिसने शहर जाकर इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी की। पढ़ाई के बाद राम ने एक और सपना देखा, अपने गांव में आधुनिक तकनीक से खेती को फिर से स्थापित करना। उसने अपनी शिक्षा और अर्जुन के व्यवसाय से कमाए धन का उपयोग करके गांव में जल संरक्षण के नए तरीके अपनाए। राम ने आधुनिक सिंचाई प्रणाली और तालाबों के निर्माण के जरिए गांव में पानी की समस्या का हल निकाला। अब गांव के किसान सूखे के समय भी फसल उगाने लगे थे। अर्जुन और राम की मेहनत से गांव की पूरी हालत बदल गई थी। जो गांव कभी सूखे से तबाह हो गया था, वह अब एक संपन्न गांव बन चुका था।
जहां पहले लोग हताश होकर गांव छोड़ रहे थे, अब वही लोग अपने गांव में वापस आकर खेती और अन्य कामों में लगने लगे थे। अर्जुन और राम ने गांव के युवाओं को न केवल रोजगार दिया, बल्कि उन्हें यह सिखाया कि हर समस्या में एक अवसर छुपा होता है, बस उसे पहचानने की जरूरत होती है। अर्जुन ने विपत्ति में जो साहस और दूरदृष्टि दिखाई, वह आज एक मिसाल बन गई थी। उसने यह साबित कर दिया कि कठिनाइयां हमें तोड़ने नहीं, बल्कि हमें निखारने के लिए आती हैं। अगर हम अपनी कठिनाइयों का सामना साहस और धैर्य से करें, तो वे हमें एक नया रास्ता दिखा सकती हैं। कहानी की शुरुआत एक छोटे से गांव से होती है, जहां हर कोई एक दूसरे को जानता था। गांव का नाम था हरिपुर। यह एक शांतिपूर्ण गांव था, जहां हर व्यक्ति अपनी मेहनत से जीवन यापन करता था। गांव के अधिकांश लोग खेती करते थे और उनका जीवन बारिश के मौसम पर निर्भर था। इसी गांव में अर्जुन नामक किसान अपने परिवार के साथ रहता था। अर्जुन एक सरल और मेहनती व्यक्ति था। उसकी पत्नी सुमित्रा अपने पति की हर स्थिति में सहयोग करती थी और उनके एकमात्र बेटे राम को पढ़ाई के लिए प्रेरित करती थी। एक साल अचानक बारिश का मौसम सूखा बन गया। बारिश नहीं होने से फसलें सूख गईं और गांव के किसान परेशान हो गए। गांव में हर जगह निराशा का माहौल था। अर्जुन ने अपनी छोटी सी फसल भी खो दी और अब उसके सामने एक बड़ा संकट था। उसका बेटा राम, जो पढ़ाई में बहुत अच्छा था, अब सोचने लगा कि क्या उसे पढ़ाई छोड़कर अपने पिता की मदद करनी चाहिए। अर्जुन ने अपने बेटे को समझाया, बेटा, ये मुश्किल समय है, लेकिन हमें हार नहीं माननी चाहिए। हम कुछ नया सोच सकते हैं। अर्जुन ने गांव के बुजुर्गों से सलाह ली। एक दिन वह गांव के एक वृद्ध ज्ञानी व्यक्ति, जो अपने अनुभव के लिए जाने जाते थे, के पास गया। बुजुर्ग ने कहा, अर्जुन, तुम्हारी समस्या बड़ी है, लेकिन इसका हल भी तुम्हारे सामने है। जब एक दरवाजा बंद होता है तो दूसरा दरवाजा खुलता है। तुम्हें बस इसे पहचानना है। इस सलाह ने अर्जुन को प्रेरित किया। उसने मन में ठान लिया कि वह हार नहीं मानेगा। उसने सोचने का प्रयास किया कि वह इस कठिन समय में क्या कर सकता है।
एक दिन उसने नदी के किनारे देखा कि वहां बहुत सारी रेत इकट्ठा हो गई थी। सूखा पड़ने के कारण नदी का पानी कम हो गया था और किनारों पर रेत की एक बड़ी मात्रा मौजूद थी। अर्जुन को एक विचार आया, वह इस रेत का उपयोग ईंट बनाने के लिए कर सकता है। उसने अपने बेटे राम से कहा, राम, हम इस रेत से ईंटें बना सकते हैं। इससे हमें कुछ पैसे कमाने का अवसर मिलेगा। राम ने पिता के विचार को सहर्ष स्वीकार किया। अर्जुन ने अपने कुछ दोस्तों को बुलाया और मिलकर ईंट बनाने का काम शुरू किया। वे दिनरात मेहनत करते रहे। धीरे धीरे गांव के लोगों ने देखा कि अर्जुन और राम मेहनत कर रहे हैं और उनकी ईंटें भी अच्छी बन रही हैं। पहली बार अर्जुन ने अपने बनाए हुए ईंटों को पास के गांव में बेचा। वहां के लोगों ने उसकी ईंटों की गुणवत्ता की सराहना की। अब अर्जुन और राम को लगा कि उनका काम सफल हो रहा है। उन्होंने गांव में अपनी पहचान बनानी शुरू की। अर्जुन की मेहनत और ईमानदारी ने लोगों का दिल जीत लिया। कुछ ही महीनों में अर्जुन का व्यवसाय बढ़ने लगा। अब वह केवल किसान नहीं रह गया था, बल्कि गांव का सबसे सफल व्यवसायी बन गया था। उसकी ईंटों की मांग इतनी बढ़ गई थी कि उसने और मजदूरों को काम पर रखना शुरू कर दिया। अर्जुन की सफलता के साथ साथ राम की पढ़ाई भी फिर से शुरू हो गई। राम अब एक अच्छा छात्र बन चुका था। उसने न केवल स्कूल की फीस भरी, बल्कि अपने भविष्य को भी संवारने का संकल्प लिया। राम ने अपने पिता से एक बहुत महत्वपूर्ण सीख ली, हर मुश्किल में एक अवसर छुपा होता है। राम ने अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने का निश्चय किया। वह जानता था कि शिक्षा ही उसे आगे बढ़ने और अपने गांव के लिए कुछ बड़ा करने में मदद करेगी। राम ने शहर जाकर इंजीनियरिंग की पढ़ाई की और कई नई तकनीकों के बारे में सीखा। कुछ सालों बाद राम ने पढ़ाई पूरी की और गांव वापस आया। उसने देखा कि गांव में अब भी कुछ समस्याएं थीं। गांव के किसान बारिश के मौसम पर निर्भर थे और सूखे के समय में उनके पास कोई उपाय नहीं था। राम ने निर्णय लिया कि उसे अपने गांव के लिए कुछ करना होगा। वह अपने पिता अर्जुन के साथ मिलकर गांव में जल संरक्षण की नई तकनीकें लाने का काम करने लगा। उसने तालाब बनाने की योजना बनाई, जिससे बारिश का पानी संग्रहित किया जा सके।
राम ने गांव के लोगों को जल संरक्षण के महत्व के बारे में बताया। पहले तो लोगों ने उसकी बातों का मजाक उड़ाया, लेकिन धीरे धीरे वे उसकी सोच को समझने लगे। राम ने गांव में एक बड़ा तालाब बनाने की योजना बनाई। वह गांव के लोगों को इस परियोजना में शामिल करने लगा। हर कोई उसके साथ आ गया और गांव के लोग मेहनत करने लगे। उन्होंने तालाब बनाने का कार्य शुरू किया और कुछ ही महीनों में गांव में एक बड़ा तालाब बन गया। अब गांव में पानी की कोई कमी नहीं थी। राम के प्रयासों से गांव की तस्वीर बदल गई। जहां पहले सूखे के कारण किसानों की फसलें बर्बाद हो जाती थीं, वहीं अब वे हर मौसम में अच्छी फसल उगाने लगे थे। राम ने गांव के अन्य किसानों को भी आधुनिक खेती के तरीकों से अवगत कराया। अर्जुन की कहानी गांव में एक प्रेरणा बन गई। लोग अब समझने लगे थे कि कठिनाइयां एक अवसर हैं। अर्जुन और राम ने साबित कर दिया कि अगर हम मेहनत करें और सोच समझकर कदम उठाएं तो हम हर समस्या का सामना कर सकते हैं। गांव के लोग अब एकजुट हो गए थे। वे अपने अनुभवों को साझा करते और एक दूसरे की मदद करते। गांव में विकास की गति तेज हो गई। अर्जुन और राम के नेतृत्व में गांव ने न केवल कृषि में बल्कि अन्य क्षेत्रों में भी उन्नति की। गांव में स्कूल, अस्पताल और अन्य सुविधाएं भी विकसित होने लगीं। राम ने गांव के बच्चों के लिए शिक्षा का महत्व समझाया और गांव में एक स्कूल की स्थापना की। अब गांव के बच्चे अच्छी शिक्षा प्राप्त कर रहे थे, जिससे उनका भविष्य उज्जवल हो गया। अर्जुन और राम की कहानी हमें यह सिखाती है कि जीवन में कठिनाइयां आती हैं, लेकिन वे हमें मजबूत बनाने का अवसर भी देती हैं। हर मुश्किल में एक मौका छुपा होता है। हमें बस अपनी सोच और दृष्टिकोण को बदलने की जरूरत है। अगर हम कठिनाइयों को अवसरों के रूप में देखना सीख लें, तो हम हर समस्या का सामना कर सकते हैं। आखिर में अर्जुन ने अपने बेटे राम को एक बड़ी सीख दी, बेटा, जिंदगी में हमेशा सकारात्मक सोच रखो। हर समस्या के अंदर एक समाधान छिपा होता है, बस उसे पहचानने की जरूरत है। अर्जुन और राम की मेहनत, साहस और नई सोच ने न केवल उनके जीवन को बदला, बल्कि पूरे गांव को एक नई दिशा दिखाई। इस कहानी से हमें यह समझ में आता है कि किसी भी कठिन परिस्थिति का सामना करते समय धैर्य, मेहनत और सकारात्मक सोच ही हमें आगे बढ़ने का रास्ता दिखाती है।
हमेशा याद रखें, हर मुश्किल में एक मौका छुपा होता है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।